Derivative by first principle means क्या है? Exercise 4.1 इंटर की Mathematics में ये फर्स्ट क्वेश्चन मैं पढ़ रहा हूँ। Find the derivative by the first principle at any point x in the domain D of f of the function f in the following cases. तो यहाँ पर जो है Sin x नहीं है, बट मैंने सबसे पहले आपके साथ Sin x share किया, फिर मैं सारी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज़ जो है कॉस, टेन, सेक, कॉट और कोसेक भी शेयर करूँगा और बाकी तमाम चीज़ें जो इंपॉर्टेंट है वो भी शेयर करने की जल्द अज जल्द कोशिश करूँगा। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि formula for first principle of differentiation का मैंने लिखा है f prime of a limit x tends to a f of x minus f of a x minus a. और यहाँ पर आप लोग एक बात हमेशा याद रखेंगे कि एक्स हमेशा क्या होगा, मतलब लार्जर देन ए होगा, मतलब एक्स की वैल्यू जो होगी वो हमेशा बड़ी हो रही होगी एक्स के साथ, ए के अगर हम कंपेयर करें तो एक्स की वैल्यू हमेशा क्या होगी, बड़ी होगी। उसके बाद हमने फर्स्ट क्वेश्चन किया है Sin x का, solve let f of x is equals to sine x. अभी देखें आप एक्स के डोमेन में बात कर रहे हैं तो आपके पास ये चीज़ें, लेकिन अब आपने नेक्स्ट स्टेप में क्या किया, at x is equals to a लिए, ए ले लिया, मतलब आपका एफ ऑफ ए क्या बन गया, साइन ए के बराबर बन गया। अब देखिए हम अपने फार्मूला पे चीज़ें अप्लाई कर सकते हैं, as we know that f prime of a limit x tends to a f of x minus f of a upon x upon a, sorry x minus a, ये फार्मूला फिक्स्ड है। नेक्स्ट स्टेप में आप सारी चीज़ों को वहीं रखेंगे और लिमिट भी अप्लाई कर रहे होंगे। लिमिट आपके लिए हो सकता है थोड़ा न्यू, क्योंकि अभी हमने अकॉर्डिंग टू my channel मैंने चैप्टर नंबर 1 अभी नहीं समझाया, तो इस वजह से कह रहा हूँ। Limit x tends to a f of x आपके पास Sin x है और एफ ऑफ ए आपके पास साइन ए है। नेक्स्ट स्टेप देखिएगा, मतलब एज we know that के बाद जो थर्ड स्टेप है आपके पास, आपने one upon sine one upon x minus a कर दिया और sine x minus sine a को एक साइड पे कर दिया। Sine x minus sine A का फार्मूला है और जब मैं साइन टू एक्स करवाऊंगा तो उसका भी इसी से फार्मूला बनेगा और साइन स्क्वायर एक्स करवाऊंगा तो उसका भी इसी तरीके से फार्मूला बनेगा। जो जो होगा वो हम डिस्कस करते रहेंगे। तो sine x minus sine A का फार्मूला आपके सामने ही two cos x plus a upon two sine x minus a upon two. Next step में हम अप्लाई कर देंगे, आप देख सकते हैं हमने अप्लाई कर दिया चीज़ों को। उसके नेक्स्ट स्टेप में देखिएगा limit x tends to a, हमने टू को बाहर निकाल लिया, एक्स माइनस ए और कॉस वाली सारी चीज़ इसी तरीके से लिखी हुई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं two divided by x minus a multiply हो रहा है sine x minus a upon two. जब हम डिवाइड करेंगे तो टू नीचे चला जाएगा। आपको पता है ए बी सी डी का जो रिलेशन होता है a divide by d, a up divide by b, और ये पूरी वैल्यू जब डिवाइड हो रही होती है चीज़ों से तो किस तरीके की चीज़ हो जाती है। तो x minus a upon two हो गया। उसके बाद लिमिट पहले आप दोनों पे अप्लाई करेंगे, बाज़ स्टूडेंट्स अप्लाई नहीं करते, डायरेक्ट अप्लाई कर देते हैं। I mean to से आपको एक बार दिखाना है कि आपने किस तरीके से लिमिट को दोनों चीज़ों पे अप्लाई किया। अप्लाई लिमिट करते ही, अप्लाइंग लिमिट आप जैसे ही लिखते हैं तो x जो है वो a के बराबर हो जाता है। तो आप देख सकते हैं cos a plus a upon two, और यहाँ पे आप देख सकते हैं x minus ए मतलब क्या हो जाएगा, a minus a upon two और a minus a upon two वाली चीज़ जो है समझें आपके पास आ जाएगी। तो ये हमेशा फिक्स्ड होती है कि ये किसके बराबर होती है, वन के बराबर होती है। A plus a upon two means two a upon two, two से टू जो है वो कैंसिल हो जाएगा और कॉस ए आपके पास बच गया। लेकिन आपने फर्स्ट स्टेप में किया था क्या कि एक्स को ए के बराबर लिया था। अब यहाँ पे फिर वही उल्टा काम कर दें तो आपके पास साइन का डेरिवेटिव क्या आ गया, कॉस आ गया। और कॉस का डेरिवेटिव जब हम करेंगे तो वो बताऊंगा कि किस तरीके से माइनस साइन आता है। तो यहाँ तक चीज़ों को याद रखिएगा और साथ साथ मैं लेकर चलता रहूँगा एज सून एज पॉसिबल सारी चीज़ें, तो तमाम डेरिवेटिव्स हो जाएंगे। उसके बाद हम टेन ईयर्स की तमाम चीज़ों को देख लेंगे। अल्लाह हाफिज़।